नमस्कार दोस्तों, All exam guide guru के यूट्यूब चैनल पर मेरा नाम है सुजीत पांडे, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों 100 mcq लेकर आ गए हैं आपको लूसेंट की बुक के। यदि आपने लूसेंट पढ़ी है तो लूसेंट में से आपको जो 100 mcq लेकर आए हैं इसमें से 50 प्रश्न सही करके बताइए। बहुत ईजी क्वेश्चन है, एग्जाम में बार बार आए हुए क्वेश्चन है, आगे भी एग्जाम में आपको मिलेंगे, 100% चांसेस हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए, वर्ष 1912 में बंगाल प्रेसिडेंसी से बिहार के अलग होने के उपलक्ष्य में किस दिनांक को संपूर्ण बिहार राज्य में बिहार दिवस मनाया जाता है? तो बिहार दिवस मनाया जाता है 22 मार्च को। ऑप्शन नंबर बी 22 मार्च यहां पर इस प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा। जात और सवार निम्न में से किस प्रशासनिक प्रणाली से संबंधित है? तो जात और सवार ये जो है ये मनसबदारी प्रणाली से संबंधित है। ऑप्शन नंबर यहां पर बी सही आंसर हो जाएगा, मनसबदारी प्रणाली। राजस्थान के किस जिले किले में जयमल और कल्ला सूरवीरों के सम्मान में छतरियां बनाई गई थी, जिन्होंने वर्ष 1568 में सरदार अकबर की घेराबंदी में अपने प्राण त्याग दिए थे? तो यहां पर सही आंसर हो जाएगा, वो किला है आपका चित्तौड़गढ़ का किला। ऑप्शन नंबर बी यहां पर चित्तौड़गढ़ का किला राइट आंसर हो जाएगा। डैश रामपंथ के अग्रणी ज्योति स्तंभ संत कवि थे जिन्होंने रामचरितमानस नामक कविता लिखी थी। तो रामचरितमानस किसकी रचना है? ये रचना है ऑप्शन नंबर तुलसीदास जी की, ऑप्शन नंबर बी। भगवान राम पर केंद्रित भक्ति आंदोलन के अग्रदूत कौन थे? तो भगवान राम पर केंद्रित भक्ति आंदोलन के अग्रदूत, यहां पर सही आंसर हो जाएगा option number C Ramanand ji, option number C right answer है। भारत में प्रथम मुगल सम्राट कौन था? तो भारत में प्रथम मुगल सम्राट यहां पर ऑप्शंस के अनुसार ऑप्शन नंबर बी बाबर बिल्कुल राइट आंसर है, बाबर था सबसे पहले। विवेकानंद रॉक मेमोरियल कहाँ स्थित है? तो विवेकानंद रॉक मेमोरियल जो है वो कन्याकुमारी में स्थित है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही आंसर है। लॉर्ड कर्जन द्वारा प्रकल्पित विक्टोरिया मेमोरियल शहर की चरमोत्कर्ष वास्तुकला का प्रतिनिधित्व करता है। कौन सा? कलकत्ता, जहां पर आपका विक्टोरिया मेमोरियल है। ऑप्शन नंबर सी कलकत्ता बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। हुमायूं के किस उत्तराधिकारी का जन्म हुमायूं के निर्वासन काल में हुआ था और जब वह उत्तराधिकारी 13 वर्ष का था तब उसके पिता की मृत्यु हो गई थी? सिंपल सा है, सभी को पता है, कई बार एग्जाम में हुआ है। नाम था Akbar. Option number B right answer हो जाएगा। अकबर के बाद सत्ता संभालने वाले उनके पुत्र सलीम को डैश का खिताब मिला, जिसका अर्थ होता है विश्व विजेता। तो सलीम को जो खिताब मिला था वो मिला था आपका जहांगीर का, और जहांगीर मतलब होता है विश्व विजेता। ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही आंसर है। भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को उनकी पुण्यतिथि पर श्रद्धांजलि देने के लिए भारत में 23 मार्च को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो 23 मार्च को होता है आपका शहीद दिवस। ऑप्शन नंबर सी यहां पर शहीद दिवस राइट आंसर है। आगरा में यमुना नदी के किनारे अपनी पत्नी मुमताज महल के लिए ताजमहल का निर्माण किसने कराया था? तो ताजमहल का निर्माण कराया गया था शाहजहां द्वारा। Option number A Shahjahan right answer हो जाएगा।
दिल्ली का लाल किला और जामा मस्जिद के शासन की वास्तुकला की विशाल उपलब्धियां हैं, तो ये कौन सा राजा था? तो ये जो उपलब्धियां हैं ये हैं आपके ऑप्शन नंबर बी शाहजहां के समय लाल किला और जामा मस्जिद की वास्तुकला का निर्माण किया गया था। वर्ष 1799 में महाराजा सवाई प्रताप सिंह ने किस भारतीय स्मारक का निर्माण कराया था? तो महाराजा सवाई प्रताप सिंह ने हवा महल का निर्माण कराया था। Option number D Hawa Mahal right answer है। डैश ने अमृतसर में स्वर्ण मंदिर के नाम से विख्यात विश्व प्रसिद्ध हरमिंदर साहिब हर मंदिर साहिब का निर्माण कराया था। तो हर मंदिर साहिब का निर्माण कराया गया था गुरु अर्जुन देव जी द्वारा। Option number B Guru Arjun Dev ji right answer है। कुतुब मीनार का नाम सूफी संत के नाम पर रखा गया है, उनका नाम कौन सा सूफी संत है वो? तो सूफी संत उनका नाम है आपका option number D Khwaja Qutubuddin Bakhtiyar Kaki. Option number D यहां पर सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। किसके शासनकाल में चीनी यात्री हेनसांग भारत आया था? तो हेनसांग आया था ऑप्शन नंबर ए हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत। ऑप्शन नंबर ए हर्षवर्धन यहां पर इस प्रश्न के लिए राइट आंसर है। तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व और बारहवीं शताब्दी ईसा के बीच की अवधि से संबंधित वह स्थान जो बौद्ध कला और वास्तुकला के उत्कृष्ट नमूने के लिए प्रसिद्ध है, तो वो स्थान है आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा option number Sanchi. Option number B Sanchi पड़ता है मध्य प्रदेश में, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर है। हुमायूं ने अपनी सत्ता को पुनः प्राप्त करने के लिए किस सूरी राजा को हराया था? तो हुमायूं ने हराया था सिकंदर सूरी को। Option number B Sikandar Suri को हुमायूं ने हराया था, राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, महात्मा गांधी ने वर्ष में वर्ष डैश में नेटल भारतीय कांग्रेस का गठन किया। तो नेटल भारतीय कांग्रेस का जो गठन हुआ था महात्मा गांधी जी द्वारा अठारह सौ चौरानवे में हुआ था। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। प्रथम एंग्लो वर्मी युद्ध का अंत पर किस पर हस्ताक्षर करने के पश्चात हुआ था? तो एंग्लो वर्मी युद्ध का अंत जो हुआ था, यहां पर सही आंसर हो जाएगा आपका, वो हुआ था ऑप्शन नंबर बी यंडाबो की संधि के बाद। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही आंसर है। रोलेट एक्ट की प्रतिक्रिया के रूप में डैश को राष्ट्रीय अपमान दिवस के रूप में आयोजित किया गया था। तो राष्ट्रीय अपमान दिवस के रूप में 6 अप्रैल 1919 को बोला गया था। ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर है। हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन का गठन डैश वर्ष में अंग्रेजों को उखाड़ फेंकने के उद्देश्य से किया गया था। तो इस पार्टी का गठन, इस एसोसिएशन का गठन ऑप्शन नंबर डी 1928 में किया गया था। इसका गठन किसने किया था? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन का गठन किसने किया था? 1920 का खिलाफत आंदोलन डैश के खिलाफ किए गए अन्याय के विरुद्ध एक विरोध के रूप में आयोजित किया गया था। तो वो जो था खिलाफत आंदोलन वो किया गया था तुर्की के खिलाफ। Option number D right answer हो जाएगा। मिशनरीज ऑफ चैरिटी की संपादक मदर टेरेसा का जन्म कब हुआ था? तो मदर टेरेसा जी का जन्म हुआ था आपका 26 अगस्त 1910 में। ऑप्शन नंबर यहां पर डी सही आंसर है। किस वर्ष में ईस्ट इंडिया कंपनी को पूर्व और दक्षिण पूर्व एशिया और भारत के साथ व्यापार के दोहन के निगमित किया गया था? तो यहां पर सही आंसर हो जाएगा वो वर्ष था आपका ऑप्शन नंबर ए सन 1600।
भारत में सिपाही विद्रोह की शुरुआत कहां से हुई थी? तो भारत में सिपाही विद्रोह मेरठ से शुरू हुआ था। ऑप्शन नंबर डी मेरठ सही आंसर है। <clears throat> असम में अंग्रेजों की कर नीतियों के खिलाफ किस वर्ष में जो है पथारू घाट किसान विद्रोह हुआ था? तो पथारू घाट किसान विद्रोह जो हुआ था वो हुआ था आपका ऑप्शन नंबर सी अठारह सौ चौरानवे में सही आंसर हो जाएगा। वास्को डी गामा किस वर्ष कालीकट या कोझिकोड में आया था? तो वास्को डी गामा आया था चौदह सौ अंठानवे में। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही आंसर है। तनाख किस धर्म संप्रदाय का एक पवित्र ग्रंथ है? तो जो तनाख है वो है आपका यहूदी धर्म का एक ग्रंथ। ऑप्शन नंबर ए यहूदी धर्म राइट आंसर है। निम्नलिखित में से सिंधु घाटी सभ्यता का एक बंदरगाह शहर कौन सा है? तो सिंधु घाटी सभ्यता का बंदरगाह शहर, यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं Lothal, option number C Lothal यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। डैश ने गंगे कोट चोला या गंगा नदी के विजेता की उपाधि धारण की थी। तो यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं उसमें से सही आंसर है आपका राजेंद्र चोल प्रथम ने ये उपाधि धारण की थी। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। गोवा की लड़ाई किस वर्ष में लड़ी गई थी? तो जो गोवा की लड़ाई है वो लड़ी गई थी 1510 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। भारत के उत्तर पूर्वी भाग में त्रिपुरा की पूर्व रियासत पर वंश का शासक था। तो त्रिपुरा की पूर्व रियासत पर जो वंश का शासक था उसका नाम था माणिक्य वंश। ऑप्शन नंबर डी सही आंसर है माणिक्य। <clears throat> द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान कोहिमा और इम्फाल की लड़ाई किस वर्ष में लड़ी गई थी? तो कोहिमा और इम्फाल की लड़ाई जो लड़ी गई थी वो 1944 में लड़ी गई थी। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए 1944 राइट आंसर है। गेटवे ऑफ इंडिया को निम्नलिखित में से किसने डिजाइन किया था? तो गेटवे ऑफ इंडिया ये डिजाइन किया था जॉर्ज विवेट ने। Option number A George Wittet right answer है। 1001 ईस्वी में अपने पहले हमले में महमूद गजनी ने निम्नलिखित में से किस भारतीय शासक को हराया था? तो महमूद गजनी ने हराया था ऑप्शन नंबर बी जयपाल को। ऑप्शन नंबर बी जयपाल यहां पर इस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। पाकिस्तान के किस शहर को जो है मुगलों का बगीचे या बगीचों का शहर कहा जाता है? तो मुगलों का बगीचा या बगीचे का शहर लाहौर को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी लाहौर सही आंसर है। किस वर्ष भारत के प्रशासन को महारानी विक्टोरिया की उद्घोषणा के बाद ब्रिटिश साम्राज्य हाथों में सौंप दिया गया था? तो वो सन था आपका अठारह सौ अंठावन, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के एक साल बाद। बुर्ज होम नव पाषाण युगीन स्थल डैश में स्थित है। तो बुर्ज होम नव पाषाण युगीन स्थल जो है वो जम्मू कश्मीर में स्थित है। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा जम्मू कश्मीर। निम्नलिखित में से किसे ब्रिटिश भारत का पहला वायसराय नियुक्त किया गया था? तो ब्रिटिश भारत का पहला वायसराय नियुक्त किया गया था लॉर्ड कैनिंग को। Option number A Lord Canning सही आंसर है। 1917 में महात्मा गांधी ने गुजरात के खेड़ा जिले में सत्याग्रह किसके समर्थन में किया था? तो वो समर्थन हुआ था उन किसानों के लिए जो फसल की विफलता और महामारी से प्रभावित थे। ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही आंसर है। निम्नलिखित में से किस हड़प्पा कालीन स्थल से जुताई वाले क्षेत्र के साक्ष्य मिले हैं? तो जुताई वाले क्षेत्र के साक्ष्य मिले कालीबंगा से। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर है।
उन्नीसवीं शताब्दी में मध्य भारत में सतनामी आंदोलन की स्थापना किसने की? तो मध्य भारत में सतनामी आंदोलन की स्थापना गुरु घासीदास जी ने की थी। ऑप्शन नंबर यहाँ पर A, Guru Ghasidas ji right answer हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। मुगलों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो मुगलों के संदर्भ में यहाँ पर जो कथन दिए गए हैं आपको चारों, इसमें से पहला कथन सही नहीं है। पहले कथन में लिखा हुआ है मुगल दरबार के इतिहासकार उन्हें महान ईरानी राजा अफरासियाब के वंशज के रूप में वर्णित करते हैं, ये गलत है। बाकी वे पित, पितृपक्ष से तैमूर के वंशज से सही है। बाबर का संबंध अपनी मां की तरफ से चंगेज खान से था, ये भी सही है। उज्बेक के लोगों के द्वारा बाबर को उनकी मातृभूमि फरगना से निकाल दिया गया था, ये भी सही है। प्रसिद्ध खजुराहो स्मारक समूह का निर्माण किसके द्वारा किया गया था, कराया गया था? तो खजुराहो जो है इसका निर्माण कराया गया था, यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा आपका इस प्रश्न के लिए ऑप्शन नंबर बी चंदेल द्वारा। ऑप्शन नंबर बी चंदेल इस प्रश्न के लिए राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। मुगल सम्राट ने आलमगीर की उपाधि धारण की, कौन सा मुगल सम्राट था जिसने आलमगीर की उपाधि धारण की? तो वो थे आपके ऑप्शन नंबर बी औरंगजेब ने आलमगीर की उपाधि धारण की थी। निम्नलिखित नेताओं में से कौन हिंदू सोशलिस्ट रिपब्लिक आर्मी का संपादक सदस्य नहीं था? तो यहाँ पर जो नेता दिए गए हैं उसमें से बदरुद्दीन तैयब जी ये नहीं थे, बाकी अजय घोष, जतिन दास और भगत सिंह थे। निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ कश्मीर के राजाओं का विस्तृत विवरण देता है? तो कश्मीर के राजाओं का विस्तृत विवरण देता है आपका राजतरंगिणी। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा, राजतरंगिणी। शाक्य दर्शन संप्रदाय की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो शाक्य दर्शन संप्रदाय की स्थापना की गई थी कपिल के द्वारा। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है कपिल। निम्नलिखित में से किसे देवनामपिया के नाम से भी जाना जाता है? तो देवनामपिया कहा जाता था, यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी अशोक को। ऑप्शन नंबर डी सही आंसर है। भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को कब फांसी दी गई थी? तो भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को फांसी दी गई थी तेईस मार्च 1931 को। ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। गुजरात के वाघेला राजवंश का वह अंतिम शासक कौन था जिसकी हार के बाद अलाउद्दीन खिलजी को राज्य दिया गया था? तो अलाउद्दीन खिलजी को राज्य दिया गया था करण देव के बाद। ऑप्शन नंबर डी करण देव यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। ज्योतिराव फुले द्वारा सत्यशोधक समाज की स्थापना किस वर्ष की गई? तो सत्यशोधक समाज की स्थापना की गई थी अठारह सौ तिहत्तर में। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। मुझे पड़ी लाठियां भारत में ब्रिटिश शासन के ताबूत पर आखिरी कील साबित होगी नामक उद्धरण निम्नलिखित स्वतंत्रता सेनानियों में से किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है आपको सभी को पता है लाला लाजपत राय द्वारा। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। पिस्तौल और बम इनकलाब नहीं लाते, बल्कि इनकलाब की तलवार विचारों की शान पर तेज होती है, और यही चीज थी जिसे हम प्रकट करना चाहते थे। यह वाक्य निम्नलिखित में से किसका है? तो ये जो वाक्य है ये था आपका भगत सिंह का। Option number B Bhagat Singh यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। गुप्त काल के दौरान सोने के सिक्कों को निम्नलिखित में से किस नाम से जाना जाता था? तो गुप्त काल के सोने के सिक्के ये कहलाते थे आपके ऑप्शन नंबर यहां पर सही आंसर हो जाएगा बी दीनारस गुप्त काल के सोने के सिक्कों को कहा जाता था। अगला क्वेश्चन, वर्ष सत्रह सौ चौहत्तर में प्रसिद्ध रोहिल्ला युद्ध में रोहिल्ला को अवध के किस नवाब ने हराया था? तो रोहिल्ला को अवध के ऑप्शन नंबर बी शुजाउद्दौला ने हराया था, राइट आंसर हो जाएगा। हल्दी घाटी के युद्ध में किस सम्राट की सेना ने महाराणा प्रताप से युद्ध किया था? तो हल्दी घाटी के युद्ध में अकबर की सेना ने महाराणा प्रताप से युद्ध किया था। प्रतापगढ़ की लड़ाई में छत्रपति शिवाजी द्वारा निम्नलिखित में से कौन मारा गया था? तो छत्रपति शिवाजी द्वारा option number B Afzal Khan मारा गया था, राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। भारत में चट्टानों को काटकर बनाई गई सबसे पुरानी बची हुई बार बाराबर गुफाएं निम्नलिखित में से किस काल की हैं? तो जो बाराबर गुफाएं हैं आपकी, वो है आपकी मौर्य साम्राज्य काल की, ऑप्शन नंबर ए मौर्य काल राइट आंसर हो जाएगा। कल्हड़ ने बारहवीं शताब्दी में कश्मीर के राजा पर एक पुस्तक का लेखन किया जिसका नाम क्या था? तो कश्मीर के राजा पर लिखी गई जो पुस्तक थी उसका नाम था Rajatarangini, option number B right answer है। जीत का सबसे ऊंचा और सबसे बड़ा प्रतीक बुलंद दरवाजा किस शासक ने बनवाया था? तो बुलंद दरवाजा बनाया था अकबर ने, ऑप्शन नंबर सी अकबर यहां पर राइट आंसर है। गुरु गोविंद सिख गुरु गोविंद सिंह सिखों के कौन से नंबर के गुरु हैं? तो गुरु गोविंद सिंह जी जो थे वो दसवें नंबर के गुरु थे, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा, दसवें नंबर के गुरु। पर्युषण डैश संप्रदाय के लिए एक महत्वपूर्ण पर्व है, तो जो पर्युषण है वो जैन संप्रदाय के लिए एक महत्वपूर्ण पर्व है, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर है। अठारह सौ सत्तावन का सिपाही विद्रोह उस समय हुआ था जब भारत का गवर्नर कौन था? तो उस समय <clears throat> भारत का गवर्नर जनरल जो था वो था Lord Canning, option number C Lord Canning सही आंसर है। मन, मंदिर कर्नाटक में हम्पी का वास्तुशिल्पी असाधारण और दर्शनीय स्थल है, तो कर्नाटक में स्थित वो मंदिर कौन सा है? वो है विट्ठल मंदिर, ऑप्शन नंबर ए विट्ठल मंदिर राइट आंसर हो जाएगा। सिख धर्म ग्रंथ के पहले आधिकारिक संस्करण मतलब आदि ग्रंथ को पांचवें सिख गुरु डैश ने संकलित किया था, तो पांचवें सिख गुरु ऑप्शन नंबर सी गुरु अर्जुन देव ने संकलित किया था, सही आंसर है। गुरु गोविंद सिंह ने सिखों को हर समय पांच वस्तुओं को धारण करने की आज्ञा दी थी, कौन सी एक वस्तु इन पांचों में से नहीं है? तो यहाँ पर जो ऑप्शंस दिए गए हैं उसके अनुसार आपका जो पांच वस्तु में से एक नहीं है वो कील नहीं है, बाकी कंघा, केश और कड़ा बोला था, कील नहीं है। जहांगीर मुगल सम्राट ने 1605 से भारत पर 1627 में अपनी मृत्यु तक शासन किया था, तो जहांगीर जो है वो कौन से नंबर के थे? तो ये थे आपके चौथे नंबर के, option number C right answer हो जाएगा इस प्रश्न के लिए, चौथा मुगल सम्राट। अरविंदो घोष का जन्म कलकत्ता में कब हुआ था? तो अरविंद घोष का जन्म जो हुआ था वो हुआ था 15 अगस्त अठारह सौ बहत्तर को, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। जलियांवाला बाग हत्याकांड, जिसे अमृतसर नरसंहार के रूप में भी जाना जाता है, पंजाब के अमृतसर के जलियांवाला बाग में कब हुआ था? तो ये जो हुआ था ये हुआ था, आप सभी को पता होगा, बिल्कुल डेट याद रखना, तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस, कई बार एग्जाम में पूछा गया है, पूछा जाता रहेगा, बहुत बड़ी चीज थी ये।
1909 में जेल से रिहा होने के बाद अरविंद घोष ने डैश नामक दो साप्ताहिक अखबार पत्रों की शुरुआत की थी। तो वो साप्ताहिक अखबार पत्र थे आपके, पहला तो था अंग्रेजी में कर्मयोगिनी और दूसरा बंगाली में धर्म। ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही आंसर है। मोहनदास करमचंद्र गांधी को 1915 में दक्षिण अफ्रीका में एम्बुलेंस सेवाओं के योगदान के लिए कौन सा अवार्ड मिला था? वो मिला था केसर हिंद। और किसने सम्मानित किया था? तो यहां पर सही आंसर हो जाएगा, ये किया था आपका Lord Hardinge. Option number B Lord Hardinge यहां पर सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। प्लासी की लड़ाई सिराजुद्दौला और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच डैश को लड़ी गई थी। तो जो प्लासी की लड़ाई हुई थी वो हुई थी आपकी तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। गोल गुंबज भारत के किस राज्य में स्थित है? तो गोल गुंबज जो है वो कर्नाटका में स्थित है। ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा कर्नाटक। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के उन्नीसवें सत्र के अध्यक्ष कौन थे? तो उन्नीसवें सत्र के अध्यक्ष यहाँ पर जो ऑप्शन दिया गया है उसमें से आपका सही आंसर हो जाएगा option number C Lal Mohan Bose right answer है। आईने अकबरी के लेखक कौन थे? तो आईने अकबरी के लेखक थे Abul Fazal. Option number C Abul Fazal right answer है। <clears throat> निम्नलिखित में से किसका संबंध मुगल साम्राज्य से नहीं है? तो मुगल साम्राज्य से यहाँ पर जो ऑप्शन आपके दिए गए हैं उसमें से ऑप्शन नंबर बी शेर शाह सूरी का संबंध नहीं है। शेर ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की दरगाह स्थित है, तो इनकी जो दरगाह स्थित है वो दिल्ली में स्थित है। ऑप्शन नंबर बी दिल्ली यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। 1924 में कांग्रेस के बेलगाम सम्मेलन के दौरान कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो बेलगाम सम्मेलन के दौरान कांग्रेस के अध्यक्ष एम के गांधी, मोहनदास करमचंद गांधी जी थे। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सा राजवंश कुतुब उद दीन ऐबक द्वारा स्थापित किया गया था? तो कुतुबुद्दीन ऐबक द्वारा जो राजवंश स्थापित किया गया था, यहां पर सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए ऑप्शन नंबर सी गुलाम वंश यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित प्राचीन पुस्तकों में से बाणभट्ट ने किस पुस्तक का लेखन किया? तो बाणभट्ट द्वारा जो लिखी गई पुस्तक थी, यहां पर सही आंसर हो जाएगा, उसका नाम था आपका कादम्बरी। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है कादम्बरी। सिख धर्म के पांचवें गुरु कौन थे? तो सिख धर्म के पांचवें गुरु थे Guru Arjan Dev. Option number A सही आंसर है अर्जुन देव। निम्नलिखित में से किस घटना से लॉर्ड कर्जन का संबंध है? <clears throat> तो लॉर्ड कर्जन का संबंध ऑप्शन नंबर बी बंगाल का विभाजन से है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही आंसर है। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में निम्नलिखित में से कौन सा पहला किला बनवाया था? तो सबसे पहला किला बना था Fort Saint George. Option number A सही आंसर है। भारत में राष्ट्रीय आंदोलन के संदर्भ में पूना समझौता पर हस्ताक्षर कब हुए थे? तो पूना समझौता पर हस्ताक्षर हुए थे 1932 में। ऑप्शन नंबर डी सही आंसर है 1932। मध्यकालीन भारत के संदर्भ में निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा युग्म सही है? तो जो युग्म दिए गए हैं उसमें से आपका दुआर्ते बारबोसा पुर्तगाल, ये वाला युग्म बिल्कुल सही आंसर है। निम्नलिखित में से कौन पंद्रहवीं शताब्दी के दौरान असम में वैष्णव संप्रदाय के मुख्य समर्थकों में से एक था? तो वैष्णव संप्रदाय के मुख्य समर्थकों में से एक शंकर देव जी थे। ऑप्शन नंबर यहां पर भी सही आंसर है। मुगल काल में संस्कृत से फारसी में अनुदित महाभारत को किस नाम से जाना जाता है? तो महाभारत को कहा जाता है रज्मनामा फारसी में। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर रज्मनामा। निम्नलिखित में से किसने चार मीनार बनवाई थी? जो चार मीनार का श्रेय जाता है कुली कुतुब शाह को। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर कुली कुतुब शाह।
पानीपत की तीसरी लड़ाई निम्नलिखित में से किसके बीच लड़ी गई थी? तो पानीपत की तीसरी लड़ाई जो लड़ी गई थी, यहां पर सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर ए, मराठा साम्राज्य और दुर्रानी साम्राज्य। किस अधिनियम को मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार के नाम से भी जाना जाता है? तो मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार के नाम से ऑप्शन नंबर बी भारतीय शासन अधिनियम 1919 को जाना जाता है। बारहवीं सदी के कर्नाटक में वीरशैव के अनुयायी थे, तो वीरशैव डैश के अनुयायी थे, तो वीरशैव थे आपका बसवन्ना के अनुयायी, ऑप्शन नंबर डी सही आंसर है। प्राचीन भारत में कितने शक्तिशाली महाजनपद मौजूद थे? तो प्राचीन भारत में टोटल 16 शक्तिशाली महाजनपद मौजूद थे। लाला लाजपत राय निम्नलिखित में से किस बैंक के संस्थापक थे? तो लाला लाजपत राय पंजाब नेशनल बैंक के संस्थापक थे, ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही आंसर है। हिंदू पौराणिक कथाओं के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प भारत जो है भगवान विष्णु के 10 अवतारों में से एक नहीं है? तो यहाँ पे जो ऑप्शन दिए गए हैं उसमें से वराह, मत्स्य और कूर्म गरुड़ अवतार नहीं है, गरुड़ उनका वाहन था। निम्नलिखित में से किसको वेदांग कहा गया है? तो वेदांत, माफ कीजिएगा वेदांग नहीं वेदांत, तो वेदांत कहा गया उपनिषद को, ऑप्शन नंबर ए वेदांत कहा गया है। निम्नलिखित में से किसे लोकनायक के नाम से भी जाना जाता है? तो लोकनायक के नाम से जाना जाता है जयप्रकाश नारायण जी को। और ये रहा आज का आपका आखिरी क्वेश्चन, मोहनजोदाड़ो किस नदी के तट पर स्थित है? तो मोहनजोदाड़ो जो है सिंधु नदी के तट पर स्थित है, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। मुबारक हो जिसने पूरा वीडियो देखा, बहुत बहुत बधाई। आप अपने पढ़ाई के लिए और अपने लिए बहुत ज्यादा सीरियस हैं। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी का गठन किस वर्ष हुआ था? अच्छे से पढ़िएगा, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी का गठन। इस प्रश्न का आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। मैं आपको दो गलत ऑप्शन मिटा देता हूं, मैं आपको दो, दो ऑप्शन बता रहा हूं, उनमें से एक सही आंसर है, ठीक है। नीचे वाले दो ऑप्शन में से कोई एक सही आंसर है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी, फिर से सुन लीजिए, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो, बहुत बहुत धन्यवाद।